कोरोना वाइरस के बढ़ते मामलों को देखते हुए पूरे जिले में एहतियात बरती जा रही है जहां नगर परिशत, नगर पालिका और हर सरकारी कार्याले को सैनिटाइज किया जा रहा है तो वहीं अब इस कारे में पंचायद भी पीछे नहीं है ऐसा ही मामला सामने आया है खरवाई पंचायद का हाथ जाग गेहु तुलाई केंदर खरवाई पंचायद के सरपंच और ग्रामिनों के सहीयोग से ग्राम पंचायद को सैनिटाइज किया गया तो वहीं अनाश तुलाई केंदर को भी तीसरी बार सैनिटाइज किया गया बतादे कि यहां अनाज तुलाई केंद्र पर आसपास किक्षेत्र में भारी संख्या में किसान अपने उपज समर्थन मूले पर बेचने आते हैं वहीं घरवाई पंचायत ने किसानों को कोरोना वाइरस को लेकर भी जागरुक किया है राय सिंसे आजएक गोहिल के रिपोर्ट पर आज आपने तुलाई केंद्र रही खरवाई यहां पर सेनेटाइज करवाया है क्या सोच लेकिश चल रहे हैं आप गिराम पंचायत खरवाई का गाहँ है तुलाई केंद्र खरवाई है यहां पर पिछले तीस दिन से ज़्यादा होगा है तुलाई होते हुए और पंचायत की तरफ से यहां तीसरी बार सेनेटाइज कराया गया है सोचल लेस्टेंसिंग का पालन किया जा रहा है और सब का आप देख सकते हैं पीछ मार्समान के तुलाई कर रहे है इसके मद्दे नजर गाहों में भी पूरा सेनेटाइज करा गया है पंचायत द्वारा हर पंदा दिन में गाहों को सेनेटाइज कर वा रहे हैं इसी कड़ी में प्रसासन के भी निल्दे से उसको देखते हुए सब किया जा रहा है म zijंधा जाहेंगे आप मेरा आम जयंता को और ग्रामी से सब से कहना है कि फर्ट धर Kingdom करी रहा है लेकिन हम लोगों को सक पालन करते हुए और नियमों को कडाई से पालन करना होगा क्योंकि सब सासन नहीं कर सकता हमको आगे होके आगे आगे सब को मान दे के और एक तलब से चलना होगा लेकर मेरा नाम गोविन सर्माएं और मेरे